हलो आप्रिवन वेल्कम बैक टो माई चानेल क्विक स्टड़ी है ने न्यू वीडियो तो शुरू करते हैं आज का वीडियो तो यह वीडियो बेसिकली बुक्स अन्बॉक्सिंग का होने वाला है तो मुझे आज मेरे इगनूस के बुक्स पाइनल ही मिल चुका है मैंने मास्टर्स का एडमिशन दिया है इगनू में तो मैंने अडमिशन फेडरी को मिल लिया था और यह 2nd of June को मुझे यह बुक्स मिले और यह बाइपो स्टाफ को मिलेगा और एडमिशन के टाइम पर आपक कि आपका बूक्स आपको हर्डपी हर्डपfendim कौन सा चाहिए आप सेलेक का लेना अधी प्रिफर हार्ट कॉपी please go with hard copy because hard copy पढ़ने में भी easy है soft copy किया mobile से laptop से पढ़ना पढ़ेगा problem होता है no hard copies are hard copies तो ये books के quality की बात करूँ तो कुछ-कुछ books फटे हुए थे कुछ-कुछ भीगे हुए थे किसी का papers cover का problem था किसी का भीज के papers फटे हुए थे और printing की बात करूँ तो प्रिंटिक सच में बहुत ज्यादा अच्छा था और पेज का जो अंदर का पेज था वह भी बहुत अच्छा था तो आपी कुछ-कुछ फटे हुए मिले क्योंकि बारिश का मौसम था कुछ को भीग भी गया था because the packaging was of whole paper plastic was not used उतना compromise करना ही पड़ेगा क्योंकि हम रीटर्न नहीं कर सकते आइस बहुत प्रॉब्लम होता है नहीं तो और यह free of cost है मतलब इसका जितना भी थोड़ा बहुत लगता है अनुशन के टाइम पर ही ले लेते हैं तो मुझे paper 1, paper 2, paper 3 के 2-2 volumes में लें लें इसका भी थोड़ा तो अफटा हुआ है आप देख सकते हैं मैं इस books को detail में एक किसी दूसरे वीडियो में जरूर शेयर करूंगी details इस वीडियो में सिर्फ unboxing का किया मैंने तो basically मुझे दो-दो volumes के मिलें सिर्फ एक या दो paper का ही मुझे एक books मिला बाकी इसका context ही बहुत ज्यादा अचा है और यह एकदम syllabus का जो उसी में है और language भी बहुत easy to understand and easy to read है फिर यह books मुझे दो packets में मिलें तो मुझे post office में जाकर लाना पड़ा because यह बहुत ज्यादा है भी था तो वो लोगों ने खर पे delivery नहीं दिया post office ज्यादा दो नहीं नजदी की है तो वह से ले आए हम बाकी इस books का size बोलू तो size थोना से ज्यादा बड़ा है according to जो books हम लोग graduation से पढ़ते आए because वो ज्यादातर छोटे होते हैं please do like share and subscribe bye bye